अब यहाँ पे कमाल देखो, अगर आपकी जानकारी के बिना कोई आपकी गाड़ी को इस तरह से रोल करते हुए लेके जाएगा तो आपको आपके मोबाइल पे एक नोटिफिकेशन वाला सायरन आ जाएगा। यहाँ पे आप देख लो कि जो चाबी है वो ओरिजिनल है, फिर भी इग्निशन जो है वो ऑन नहीं हो रहा है। Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, पिछले छः महीने से मैं इस bike में J&P Technologies का GPS tracking device use कर रहा हूं। एक्चुअली इस GPS tracking device को लेकर मैंने एक डिटेल वीडियो अपलोड भी किया था, जहां पे मैंने आपको कंप्लीट बताया था कि इसे किस तरह से bike में इंस्टॉल करना है, इसका वर्किंग प्रोसीजर क्या है, इसमें क्या क्या फीचर को दिया गया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब उस वीडियो में चूंकि इतने ज़्यादा व्यूज़ आए, बहुत सारी इंक्वायरीज आई, बहुत से लोगों का कमेंट आया कि भाई इसके ऊपर में आप चूंकि बहुत टाइम हो चुका है तो एक रिव्यू कर दो कि आपने क्या एक्सपीरियंस किया, क्या ये सही है कि नहीं है और क्या हमें अपने bike में, कार में, scooter में लगाना चाहिए कि नहीं लगाना चाहिए। जो पिछले छः महीने में मेरा एक्सपीरियंस रहा इस GPS tracking device के साथ, वो मैं आपके साथ ऑनेस्टली शेयर करने वाला हूँ। साथ ही अभी ऑफर चल रहा है, क्या ऑफर है जहाँ पे आपको ये डिस्काउंट नहीं मिलने वाला है, उसके बारे में भी आपको वीडियो में आगे मालूम चलेगा। तो वीडियो को पूरा देखें और अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। अब फ्रेंड्स, इस GPS tracking device से रिलेटेड जितना भी डेटा है उसे देखने के लिए आपको मिली ट्रैक जो ऐप है वो डाउनलोड करना पड़ेगा। ये एंड्रॉयड और आईओएस दोनों के लिए अवेलेबल है। वैसे पिछले वीडियो मैंने आपको डिटेल में बताया था कि कैसे इस ऐप को आप जो GPS tracking device है उससे कनेक्ट कर सकते हो, तो उस वीडियो को आप जरूर से देख लेना। तो सबसे पहले मैं आपको जो इसका बहुत ही स्पेशल पार्किंग मोड है उसके बारे में बता देता हूँ। अब फ्रेंड चलिए मैं आपको जो पार्किंग मोड है वो टेस्ट करके बताता हूँ। देखो पहले मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे यहाँ पे मैं आ गया हूँ। अभी जो P आपको दिखाई दे रहा है यहीं से पार्किंग मोड टेस्ट होता है, लेकिन चूंकि P आपको यहाँ पे ग्रीन दिखाई दे रहा है तो आपको सबसे पहले क्या करना है कि पहले आप इसे डिसेबल कर देना, ठीक है। ये यहाँ पे रेड हो गया, हो सकता है कि आप में पहले से ये रेड होगा, ठीक है। तो उसके बाद जहाँ पे भी आपकी bike पार्क है उसके बाद जस्ट आप इसे इनेबल कर दो। ये इनेबल हो गया सक्सेसफुली और यहाँ पे आपको ग्रीन में दिखाई दे रहा है। अब पार्किंग मोड जो टेस्ट होता है वो कुछ इस तरह से होता है कि सबसे पहले तो आप यहाँ पे देख लो आके कि आपको जो bike है उसका इग्निशन जो है वो ऑन नहीं होना चाहिए, वो ऑफ ही रहना चाहिए। इसके बाद जहां पे भी bike खड़ी है वहां से लेकर 50 मीटर तक अगर कोई भी bike को 50 मीटर आगे तक रोल करते हुए लेके जाएगा तो मोबाइल में नोटिफिकेशन के साथ एक सायरन अलर्ट आ जाएगा। चलिए हम लोग वही टेस्ट कर लेते हैं। अब यहाँ पे आप देख लो कि इग्निशन जो है वो ऑफ है और यहाँ पे रोल करना शुरू करते हैं और जैसे ही जो bike है वो 50 मीटर से ज़्यादा रोल करते हुए आगे बढ़ेगी उसके बाद आप देखना कि यहाँ पे एक जो नोटिफिकेशन है और जो अलार्म है वो आ जाएगा।
तो आप यहाँ पे देख लो, आपको सुनाई दे रहा है इस तरह का जो अलार्म है वो आ जाता है नोटिफिकेशन वाला। यहाँ पे आप देख लो कि जो bike है वो 50 मीटर के करीब जो है वो चल चुकी है, वो रोल करती हुई आई है। और इस तरह का जो अलार्म है वो आपको सुनाई दिया। सेम ऐसा ही अलार्म जो है वो जब भी पार्किंग मोड से बाहर bike जाएगी तो आपको देखने को मिल जाएगा। सायरन के साथ ही साथ यहाँ पे आप देख रहे हो नोटिफिकेशन भी यहाँ पे आ गया है, bike alarm parking mode violation at, देखो अपडेट वगैरह टाइमिंग सब लिखा हुआ, नामकुम रांची झारखंड, पिन कोड एवरीथिंग सब कुछ यहाँ पे लिखा हुआ है। तो इस तरह का आपको एक अलार्म का नोटिफिकेशन भी आता है और एक सायरन भी आ जाता है। तो फ्रेंड्स पार्किंग मोड आपको कैसे लगा ये आप इस वीडियो में कमेंट जरूर से करें। चलिए अब हम लोग एडिशनल फीचर्स की बात करते हैं। बहुत सारे फीचर्स यहाँ पे दिए गए हैं, तो मैं आपको एक एक करके वो शो कर देता हूँ जो कि बहुत ज़्यादा ही इंटरेस्टिंग है। तो सबसे पहले तो आपका जो डिवाइस है, जहाँ पे भी जहाँ पे आपकी गाड़ी है, उसका आपको लाइव लोकेशन यहाँ पे मालूम चल जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आप देख लो, ये जो है यहाँ पे आप इंटरवल चेक कर सकते हो, ठीक है। आपको आज का देखना है, कल का देखना है, इस हफ्ते का देखना है, लास्ट सेवन डेज लास्ट वीक में आपकी जो गाड़ी किस किस रूट में चली है, कहाँ पे चली है। जैसे मैं आपको दिस वीक, ठीक है, या फिर लास्ट सेवन डेज का मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्या होगा कि कंप्लीट डेटा मुझे मिल जाता है इस GPS tracking device के हेल्प से। तो यहाँ पे आप देख लो कि लास्ट सेवन डेज का जो डेटा है इस bike का किस रूट में चली है, कहाँ चली है, वो आपको देखने को मिल रहा है। यहाँ पे अगर मैं क्लिक करूंगा तो आपको लोकेशन जो है वो भी मालूम चल जा रहा है। देखो लोकेशन मालूम चल जा रहा है। इसके अलावा मैं सिक्सटी यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ तो आपको देखो अलग अलग लोकेशन में जहाँ पे ये रुकी है वो आपको डिटेल हॉल्ट वगैरह देखने को मिलेगा। तो ये सब आप देख सकते हो, ठीक है। यहाँ पे मैं फिल्टर फिर से एक बार करता हूँ, एक बार मैं फिर से यहाँ पे फिल्टर करने वाला हूँ। चलो मैं यहाँ आपको यहाँ पे यस्टरडे, ठीक है, कल का दिखाता हूँ। तो देखो कल जो bike है किस रूट से गई है वो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। तो इस तरह से आप अपनी गाड़ी को इस GPS tracking device से बहुत अच्छी तरह से ट्रैक कर पाओगे, जो कि मैं पिछले छः महीने मैंने एक्सपीरियंस किया है कि डेटा बहुत ज़्यादा एक्यूरेट है, सही तरीके से आपको यहाँ पे जो ओवरऑल जो दिन का है या पिछले हफ्ते का है, इस तरह का डेटा को आप फिल्टर करके डेट वाइज यहाँ पे चेक कर सकते हो। अब यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहूँगा, यहाँ पे अभी आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है कि देखो टोटल इंजन टाइम, ये जो हमारा GPS tracking device से लगाने के बाद कितने देर तक इंजन ऑन रहा, तो 226 घंटे 35 मिनट ये ऑन रहा। तो ये इसलिए मैं कह रहा हूँ कि इसका यूएसपी बहुत सारे, क्योंकि बहुत सारे एडिशनल फीचर्स को दिया गया है। टोटल डिस्टेंस लगाने के बाद bike कितनी चली, तो आप देख लो तीन हज़ार एक सौ इक्यावन किलोमीटर चली है। टुडे स्टॉप का टाइम हो गया सर, टुडे जो डिस्टेंस रहा आज तेरह किलोमीटर चली है, आज का जो मैक्सिमम स्पीड रहा। तो आप देख लो इस तरह का कंप्लीट और एक्यूरेट डेटा इस GPS tracking device से आपको देखने को मिलेगा, जो कि मैंने पिछले छः महीने में एक्सपीरियंस किया और मुझे ये काफ़ी ज़्यादा ही बेहतर लगा है। चलिए अब मैं आपको इस GPS tracking device के दो बहुत ही इंपॉर्टेंट फीचर के बारे में बताता हूँ। पहला जो फीचर है वहाँ पे ये है कि जितनी बार आपके जो bike का इग्निशन जो चाबी है वो ऑन होता है, तो जैसे आप इग्निशन को ऑन करते हो उसके बाद आपका जो मोबाइल है वहाँ पे एक नोटिफिकेशन आ जाता है, आपको सुनाई दिया स्विच ऑन का।
Switch on.
देखो आप इस तरह का, ठीक है, इस तरह का कहाँ पे ऑन हुआ ये सब कुछ डिटेल जो है, तो जितनी बार ये ऑन होगा तो वहाँ पे आपको नोटिफिकेशन ये वाला ऑन आ जाएगा स्विच ऑन का। और सेम इस तरह से होता है कि जब आप इसे ऑफ कर देते हो तो उस तरह से स्विच ऑफ का भी नोटिफिकेशन यहाँ पे आ जाता है।
Switch off.
आपको सुनाई दिया स्विच ऑफ, इस तरह का यहाँ पे आ जाता है नोटिफिकेशन। चलिए अब मैं आपको एक और फीचर के बारे में बताता हूँ। देखो अभी क्या होने वाला, अभी मैं आप गौर करना कि जब मैं इग्निशन ऑन करूंगा तो ये आराम से इग्निशन ऑन हो जा रहा है, ये ऑफ भी हो जा रहा है, ठीक है, ये आराम से हो जा रहा है। लेकिन अभी यहाँ पे एक कमांड है जो कि आप यूज़ कर सकते हो GPS tracking device में। यहाँ पे देखो एक कमांड दिया गया है इंजन ऑफ वाला कमांड, ठीक है। तो जैसे ही यहाँ पे इंजन ऑफ में यहाँ पे क्लिक कर दूंगा तो यहाँ पे लिखा रहा है success successfully send command to server, ठीक है, सर्वर को कमांड चला गया। अब यहाँ पे क्या होता है कि जब आप इंजन ऑफ वाला कमांड दे देते हो उसके बाद ये होने वाला है कि आप जब यहाँ पे इग्निशन को ऑन करोगे तो देखो इग्निशन ऑन किया, कोई भी यहाँ पे लाइट वगैरह नहीं जला, इग्निशन ऑन हुआ ही नहीं। और ये तब तक होगा जब तक ये ऑफ वाला कमांड जो है वो दिया हुआ है, ठीक है। इसके बाद मैं आपको बताना चाहूँगा कि जब आप अपने इस ऐप से यहाँ पे इंजन ऑन वाला जो कमांड है वो दे दोगे, इंजन ऑन कमांड देते ही क्या होने वाला है कि आप आसानी से जो इग्निशन है वो देखो ये ऑन हो गया और इसके बाद आप अपनी गाड़ी को चला सकते हो। तो ये भी एक बहुत ही अच्छा सेफ्टी फीचर इस GPS tracking device में दिया गया है। फ्रेंड्स यहाँ पे मैं आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात बताना चाहूँगा। देखो जब भी GPS tracking device की वायर्ड वाले की बात आती है तो बहुत से लोग डरते हैं कि उनके bike, scooter, कार वगैरह का जो बैटरी है वो डाउन हो सकता है। पिछले छः महीने से इस bike में ये कंटिन्यूसली लगा हुआ है और अभी तक बैटरी का किसी भी तरह का कोई भी शिकायत नहीं आया। तो ये भी इस GPS tracking device की एक बहुत बड़ी यूएसपी है। तो ओवरऑल तो मैं कहना चाहूँगा कि मैं सेटिस्फाइड हूँ, बहुत ही अच्छा GPS tracking device है। और अगर आप अपने किसी भी गाड़ी के लिए GPS tracking device खोज रहे हो कम बजट में एक अच्छा GPS tracking device, तो मैं हाईली रिकमेंड करूंगा कि आप इस GPS tracking device को जरूर से यूज़ करें। अब देखो यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि अवेलेबिलिटी की आपको कहाँ पे मिलेगा, प्राइस क्या। तो देखो दो जगह से आप इसे खरीद सकते हो। एक तो है अमेजॉन, जहाँ पे इसका प्राइस है तीन हज़ार रुपये, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलने वाला है। लेकिन अभी आपके पास एक और बहुत अच्छा मौका, अभी आपको स्क्रीन पर जो नंबर दिखाई दे रहा है, अगर आप इस नंबर पर व्हाट्सएप करते हो और जो मेरा Coupon Code है MT300, इस Coupon Code को वहाँ पर मैसेज करते हो तो आपको इस GPS tracking device में तीन सौ रुपये का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो आप यहाँ पे व्हाट्सएप करके भी इसे मंगा सकते हो। All over India, pan India इनकी डिलीवरी है। साथ ही मैं आपको बताना चाहूँगा कि Company के द्वारा इंस्टॉलेशन भी बहुत ही मिनिमल चार्जेस के साथ प्रोवाइड किया जाता है। तो आप चाहे तो Company के टेक्नीशियन को बुला के भी या उनके पास जाके भी अपनी गाड़ी में इसे इंस्टॉल करा सकते हो। तो बहुत अच्छा प्रोडक्ट है, मैं इसको हाईली रिकमेंड करने वाला हूँ। उम्मीद है इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर से कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते अगले वीडियो में। Thanks watching this video. Good bye.